पीएम मोदी अब से कुछ ही देर बाद महाराष्ट्र के पुणे जाएंगे और पुणे मेट्रो रेल परियोजना का उद्घाटन करेंगे। इसके साथ ही पीएम मोदी पुणे नगर निगम परिसर में छत्रपति शिवाजी महाराज की मूर्ति का अनावरण भी करेंगे। साथ ही कई विकास परियोजनाओं की आधारशिला रखेंगे। इसके अलावा वह आर के लक्ष्मण आर्ट गैलरी संग्रहालय का उद्घाटन करेंगे और सिम्बायोसिस विश्वविद्यालय के स्वर्ण जयंती समारोह की शुरुआत भी करेंगे। पीएम मोदी आज करीब 11 बजे के बाद पुणे नगर निगम परिसर में श्री छत्रपति शिवाजी महाराज की मूर्ति का अनावरण करेंगे। यह मूर्ति 1850 किलोग्राम गन मेटल से बनी है और लगभग 9.5 फीट ऊंची है। इसके बाद 11:30 बजे PM Modi Pune rail metro rail परियोजना का उद्घाटन करेंगे। यह परियोजना पुणे में शहरी आवाजाही के लिए विश्व स्तरीय बुनियादी सुविधा प्रदान करने का एक प्रयास है। पीएम मोदी की ओर से परियोजना की आधारशिला भी 24 दिसंबर 2016 को रखी गई थी। प्रधानमंत्री कुल 32.2 किलोमीटर की पुणे मेट्रो रेल परियोजना के 12 किलोमीटर खंड का उद्घाटन करेंगे। पूरी परियोजना 11,400 करोड़ रुपए से अधिक की कुल लागत से बनाई जा रही है। मोदी गरवारे मेट्रो स्टेशन पर प्रदर्शनी का उद्घाटन और निरीक्षण भी करेंगे। वहां से आनंद नगर मेट्रो स्टेशन तक मेट्रो की सवारी करेंगे। तो वहीं अब आपको कोरोना वायरस के मौजूदा हालात के बारे में बताते हैं। देश में जानलेवा कोरोना वायरस महामारी के मामलों में आज भी मामूली गिरावट दर्ज की गई है। देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना वायरस के 5,476 नए केस सामने आए हैं और एक सौ अट्ठावन लोगों की मौत हो गई। कल 5,921 मामले और 290 के दशमलव लगभग मौतें दर्ज की गई थी, यानी कल की तुलना में आज मामले घटे हैं। जानिए देश में कोरोना की ताजा स्थिति क्या है। तो ताजा स्थिति के बारे में आपको बताएंगे। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी किए गए आंकड़ों के मुताबिक कल देश में 13,450 लोग ठीक हुए, जिसके बाद अब एक्टिव मामलों की संख्या घटकर 59,442 हो गई है। वहीं इस महामारी से जान गंवाने वालों की संख्या बढ़कर 5,15,036 हो गई है। आंकड़ों के मुताबिक अभी तक 4,23,88,475 लोग संक्रमण मुक्त हो चुके हैं। यूक्रेन और रूस के बीच युद्ध का आज 11वां दिन है। दोनों देशों के बीच चल रही जंग ने अन्य यूरोपियन देशों को भी चिंता में डाल दिया है। तमाम देशों के राजनेता चाहते हैं कि जल्द से जल्द इस युद्ध को खत्म किया जाए। इस बीच इजरायल के पीएम नफ्ताली बेनेट ने रूस पहुंचकर वहां के राष्ट्रपति पुतिन से लंबी बातचीत की है। इस मुलाकात के बारे में कहा जा रहा है कि दोनों के बीच हुई बातचीत के दौरान इजरायली पीएम बेनेट चाहते हैं कि रूस यूक्रेन पर हमला करना बंद कर दे। बता दें कि यह बातचीत पहले से प्लान नहीं की गई थी। इजरायल के पीएम अचानक ही मॉस्को पहुंचे थे। मिली जानकारी के अनुसार दोनों के बीच करीब ढाई घंटे तक बातचीत हुई। इस दौरान इजरायली पीएम नफ्ताली बेनेट ने युद्ध रोकने में मध्यस्थता की पेशकश की है। इस मुलाकात की पुष्टि बेनेट के कार्यालय ने की है। बता दें कि इस मुलाकात से कुछ दिन पहले इन दोनों नेताओं की फोन पर भी बातचीत हुई थी।
तो अब खबर uttar pradesh से। uttar pradesh विधानसभा चुनाव के सातवें और अंतिम चरण की वोटिंग 7 मार्च को कराई जाएगी। इस दौरान में चौवन सीटों पर मतदान है, जिन पर 613 उम्मीदवार चुनावी मैदान में हैं। इस दौर में नक्सल प्रभावित चकिया, दुद्धी और रॉबर्ट्सगंज सीट पर भी मतदान होगा। इन सीटों पर सुबह 7 बजे से शाम 4 बजे तक मतदान होगा। इसलिए इन सीटों पर मतदान से 48 घंटे पहले शनिवार शाम 4 बजे तक ही चुनाव प्रचार हुआ है। अन्य सीटों पर शाम 6 बजे तक चुनाव प्रचार हुआ। चुनाव प्रचार के अंतिम दिन बीजेपी, सपा, बसपा और कांग्रेस के दिग्गजों ने जमकर चुनाव प्रचार किया। सातवें दौर में आपको बताते चले कि 2 करोड़ 6 लाख मतदाता हैं। इनमें 1 करोड़ 10 लाख पुरुष और 96 लाख महिला मतदाता हैं। इस दौर में 1017 तीसरे लिंग वाले मतदाता भी शामिल हैं। ये मतदाता 613 उम्मीदवारों की किस्मत का फैसला करेंगे। विधानसभा चुनाव के अंतिम दौर में आपको बताते चलें कि आजमगढ़, वाराणसी और विंध्याचल मंडल के 9 जिलों में मतदान कराया जाएगा। इनमें आजमगढ़, मऊ, जौनपुर, गाजीपुर, चंदौली, वाराणसी, चंदौली, मिर्जापुर, भदोही और सोनभद्र जिले शामिल हैं। सातवें चरण में जिन चौवन सीटों पर मतदान होगा उनमें से 29 सीटें बीजेपी ने, 11 सीटें सपा ने, 6 सीटें बसपा ने और 3 सीटें सुभाषपा ने और निषाद पार्टी ने एक सीट 2017 के चुनाव में जीती थी।